नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे अपने YouTube channel PCMB digital Gurukul classes पर। बेटा ऊतक या जंतु ऊतक की हम बात करेंगे, वीडियो पूरी देखिएगा, पसंद आए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। 26 फरवरी की वर्कशीट है ये नाइन्थ क्लास की। एपिथेलियम ऊतक, एपिथेलियल टिश्यू जंतुओं के शरीर को ढकने या बाहरी रक्षा प्रदान करने के लिए इस ऊतक की आवश्यकता है। इनका मुख्य कार्य जंतुओं के शरीर, आंतरिक अंगों, गुहिकाओं को ढकना, विभिन्न प्रकार के शारीरिक तंत्रों को एक दूसरे से सेपरेट या अलग रखना है। हमारे शरीर में त्वचा, मुंह, आहार नली, इसोफेगस, रक्तवाहिनी, ब्लड वेसल्स, फेफड़ों की कुपिका, एल्वियोलाई आदि में यह ऊतक होते हैं। एपिथेलियम के प्रकार शल्की एपिथेलियम तथा स्तरित शल्की एपिथेलियम यानी कि स्क्वैमस एंड स्ट्रेटिफाइड स्क्वैमस। ये कहाँ होता है? रक्तवाहिनी, फेफड़ों की कुपिकाओं में होता है। मुंह का स्तर स्तंभी एपिथेलियम यानी क्यूबॉइडल श्वसनाली आहार नली में। घनाकार एपिथेलियम कॉलमनार, यह वृक्क की नालिकाओं और लार ग्रंथियों के स्तर को बनाती है। घनाकार मतलब क्यूबॉइडल, स्तंभी मतलब कॉलमनार। ग्रंथि एपिथेलियम, यह कुछ ग्रंथियों का निर्माण करती है। संयोजी ऊतक कनेक्टिव टिश्यू, ये ऊतक जिनकी कोशिकाएं आपस में कम जुड़ती हैं और अंतर कोशिकाएं आधत्री में फंस धसी होती हैं उन्हें कहते हैं। इसके दो भाग होते हैं, कोशिका और अंतर कोशिका। रक्त, इसके तरल आधात्री भाग को प्लाज्मा कहते हैं, जिसमें तीन प्रकार की कोशिकाएं हैं, आरबीसी, डब्ल्यूबीसी और प्लेटलेट। अस्थि, यह मजबूत और कठोर ऊतक है। बोन, उपास्थि यानी कि कार्टिलेज, जिसको ठोस आधारित प्रोटीन और शर्करा से बनता है, जिसकी वजह से मजबूत और लचीला है। स्नायु एवं कंडरा, ये रेशेदार ऊतक होते हैं, स्नायु में बहुत कम आधानी होती है। एरुलर ऊतक ये अंगों के भीतर की खाली जगह को भरता है। वसामय ऊतक के शरीर में वसा का संग्रह करता है, यानी कि एडिपोज टिश्यू की आप यहाँ पे बात कर रहे हैं। आइए देखते हैं प्रश्न उत्तर। वसामय ऊतक ठंड से बचाता है, वह वसा का भंडारण करता है, दोनों बातें सही हैं। स्नायु एवं कंडरा रेशेदार संयोजी ऊतक होते हैं, स्नायु अस्थि को अस्थि से, कंडरा मांसपेशी को अस्थि से जोड़ता है, तो दोनों बातें सही हैं, लेकिन ये इसका करेक्ट एक्सप्लेनेशन नहीं है। श्वास नली एवं आहार नली का भीतरी स्तर स्तंभी एपिथेलियम से बना होता है। रक्त वाहिनी में घनाकार, तो पहला सही है लेकिन दूसरी बात गलत है। अस्थि और उपस्थि में अंतर स्पष्ट करें, तो देखिए अंतर ये रहा भाई कि अस्थि कठोर ऊतक है जबकि उपस्थि लचीला है। यह है प्रश्न नंबर चार। और आखिरी प्रश्न जो आपसे इसमें किया गया है वह है कि एपिथेलियम ऊतकों के कार्य लिखिए। तो एपिथेलियम ऊतकों के कार्य क्या हैं? जंतुओं के शरीर को ढकना या बाहरी रक्षा प्रदान करना इनका मुख्य कार्य है। शरीर के विभिन्न अंगों को एक दूसरे से दूर रखना। तो ये हो गया पांचवा उत्तर। अब इसमें छठा सवाल भी पूछा गया जो कि इंग्लिश मीडियम में नहीं था कि संयोजी ऊतक के विभिन्न प्रकार क्या हैं। तो संयोजी ऊतक के विभिन्न प्रकार जो होंगे वो उसके हमेशा दो भाग होते हैं, जिसमें प्रकार ये सभी आपको नाम लिखने होंगे। ये नाम लिख दिया, ये लिख दिया, ये लिख दिया, ये लिख दिया और ये लिख दिया। ये हो गया छठे का आंसर। तो इसी के साथ बच्चों ये वर्कशीट समाप्त होती है। उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ गई होगी। चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें तो हमें सपोर्ट करते रहे। Thank you so much for watching the video.